हेलो फ्रेंड्स एक वार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मिशन बोडियम दर 21 में फ्रेंड्स आज की इस लाइब क्लास में हम लोग करने वाले हैं साइंस सब्जेक्ट के 20 से इनपोर्टेंट 20 भी वी आई ऑब्जेक्टिव कोशन करने वाले इस वीडियो में ठीक है तो आज का लाइब आप लोग छोड़िएगा मत सुरू संद तक दिजिएगा और जल्ली से एक बार वीडियो को लाइक कर दिजिए अपने दोस्तों के पा कि अपने दोस्तों के पास भी इसलिकर ठीक है तो आज कि इस वीडियो में अमनों 20 महत्व पूर अबजेक्टिव कोशन करने वाले साइन्स का ठीक है चलिए जली आप लोग वीडियो को लाइक कर दिजिए और शेयर कर दिए अपने दोस्तों के पास चलिए अपना नाम भी करते हैं अपना नेम जाले से कमेंट की एक मिनट बेट करेंगे सबी स्टूडेंट का उसके लाइब क्लास को स्टार्ट करते हैं चलिए आपके स्कीन पर पहला कोसन आपको दिख रहा होगा कि हमारे सरीर में पी एच कितने परास के बीच कार्ज करता है चार आपके स्कीन पर है और इसमें से एक एंसर है ठीक है तो पताए तो हमारे सरीर में पी एच कितने परास के बीच करता है करेक्ट एंसर क्या होज़ेगा फर्स्ट कोशन है चले दस सेकेंड आपको टाइम देते हैं इसके वादम खुद एंसर बता देंगा ठीक है चले फुटाफट लाइब चैट पर कमेंट करें लोग चले फुटाफट चले बहुत खुब बहुत बढ़िया चली राइट असे जो करेक्ट है उनका बिल्कुल करेक्ट एंसर है फर्स्ट कोशन का भी राइट एंसर है चले सकेंड कोशन आपके स्कीन पर सुध सोना को ब्यक्त किया जाता है सुध सोना को ब्यक्त किया जाता है 22 करेट में 24 करेट में 20 करेट में या 12 करेट में सुध सोना को ब्यक्त किया जात खीड और एक भी कोसन का गलत अना चाहिए ठीक है कि ओलनी उना पको ठाप्ट को आपको पहले आ चुके और फिर सब रिपीट में ठीक है और आपको यानि पूरा आहिए प्लोग आप दिए किसे कि सुई करते हैं च Regular में आप साथा बीष करेंट में सुध सोना को साम norm भी कर्रेक्ट हो जाएगा जल एड़े स्कीन पर हैं कौन सा और धात्यु कमरे के टाप पर द्रब होता है कौन सा और धाद हाथ सिर्फ फटाफट कमेंट कीजिए तो जले अलिकामेंट किजिए लो थर्ड नवर को सने कौन सा और धातु कमरे के ताप पर द्रब अस्थाम पाजाता है तो राइट असर क्या होगा ऑप्षन नमबर यह ठीक है ब्रोमीन होगा जितने विश्वन अप्षन नमबर यह दिये है कौन सा और धातु कमरे के ताप पर द्रब अस्थाम होता है यह ब्रोमीन उनका विल्कुल करेक्टर अंसर है तीन का एराइट है चलिए चौथा नमबर को सने हैं शीज़ा और टीन के मिश्रधातू को कहते हैं सोल्डर इस्टील गन मेटर या उपधातू शीज़ा और टीन कि मिसे जातु को क्या कहते हैं फुटाफ़र कमेंट की यह सब स्टूडेंट वेरी गूड ऑप्षन नमबर इसका एक ठीक है सिसा वर टीन के मिसे जातु को अम लोग सोल्डर बोलते हैं यानि आप्षन नमर भी चौथा का बी राइट एंसर ठीक है चौथा का बी करेक्ट एं पांचपि पाइसे जाट आपकी स्कीन पर है यूज की टीन लोटत है और एक ठीक है चलिए बिलकुल आप्से नमर पाँच का भी यह आनि अपसन नमर इसका भी स thermal पाइस भाइज होगा है एल्कॉल का अनुस्षित्र ओप्षिन नामर भी करेकट है चली छाटा नामर को साने निमलिखीत में कौण कई डियू मैं ए्टιο कार बन है कॉन है कि ऐयू हुआ चलिए सीचित में Carl या या यह बन्ह रिख्योंती नबर्ट को जाएगा या द स्प्सटर संतर होता है तो पेंजीन थीजिस वो जाएगा यांनि हीजेन थीजिफ दूब सय सब्सक्राइब साथ पर को सबनें देखते हैं अन्लोगेश्च क 여러분 में दूबअ होते हैं दोईटिक हूश्च कर्बन में दिना धनाबन होते हैं और चाहे करपोन सब्सक्राइब कर दो चलिए आपको 10 से 12 सब्सक्राइब को टाइम मिलता है कमेंट करते रहेगा ठीक है सात्वा नमबर कोसन है कि निम्लिखित में कि साइडो कारबन में तीन आबंध होते हैं विल्कुल ऑप्सन नमबर आप लोग क्या हो जाएगा सी हो जाएगा ठीक है सी 3 x 4 ओगा यानी ऑप्सन नमबर सी करेक्ट साथ्वा कोसन का एंसर ठीक है चलिए आठवा नमबर कोशना आपके स्कीन फर फटाफट कमेंट किजिए आवर सानी के उदर अस्थांबो को कहा जाता है आवर सानी के उदर अस्थांबो को आम लोग क्या बोलते हैं चलिए चा जलिए बहुत माणी आवशार नंबर क्या होगा एख होगा आवसार की उधर का को अम लोग वरक कहते हैं यानिए अपसन नमबर एक करेट हो जायेगा आप लोग देखिए आवासानी में ऐसे जो यानी धातव को सजा जाता है उसमें होते हार ये धातुप далее फाली चारोपij पर कृह ये चलिए उसमय को छोड़के मत किजिए और लाइफ को छोड़के मज़ायीज चाहिए और मढलेफ यहां दिया तो आप लोग गलती कर देंगे इसलिए आपनों लाइब को छोड़िए मत चलिए बिल्कूल ऑप्सण नमबर इसका भी हो जाएगा हिलियम हो जाएगा यानि आवसानी के सुन वर का जो तत्व होता है वह कुन होता है हिलियम होगा ऑप्सण नमबर भी करेक्ट है चलिए देखते को शरीर से बाहर निकालने को क्या बोलते हैं पाचन तत्र बोलते हैं तंत्री का तंत्र बोलते हैं परिसंचरन तंत्र बोलते हैं उत्षवर्जन तत्र बोलते हैं बोलते हैं कि एक लिए फटाफर लाइट अब कमेंट की जे वेर अब डियोगा ठीक है उच्छा नबर दी ओगा ठीक है उच्छा नता बोलते हैं देखिए बिभीन कि रियाओं के फॉसर बने हाइड़कार्वन पदार्तों को सरी से बाहर निकालने के जो तंतर को हम लोगो बोलते हैं उ सब्जक्ति में पूछ देखिए उसर जान से आप क्या समझते हैं उसर जन क्या है उत्वर्ण की परिभासा दें ऐसे कोशन पूछ अक्टा आता आप लोगी याद कली जिसको अभी चलिए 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 जलिए जलिए कोशन करेंगे एक क्रित्रिम परिक नेट्रोजिन द्वारा निकालता एक क्रित्रिम ब्रिक नेट्रोजिनी अपसिस्टे उत्पादों कूर उधीर से किस पकिरिया द्वारा लिकालता है बताई तो फटाफट कमेंट कीजिए चलिए आपको कम समय देंगे आपको कमेंट करना ठीक है राइट एंसर बिल्कुल आप्शन नमब देखते हैं लोग देखें तेरा नमबर कोसन है कि मनुष के सरीर की सबसे बड़ी गरंथी कौन होती है मनुष की सरीर की सबसे बड़ी गरंथी क्या होती है बताई लीवर होती है अगनासे होती है अड्रीन होती है एड्रीन होती है अड्रीन होती है बताई तो मनुष के सरी मैं सबसे बढ़ी क्रांथि क्या हो जाएगी बिल्कूल आप्सा नमब तेरा काई हो जाएगा ठीक है तेरा का अप्षिन अबर यानि लीवर माली आप एक्जाम में लीवर यकरित अपने आपकी जाए तो यकलित को ठीक है चली चौदर नमर को सने गवाइटर अथ्व घेंग के सब रोख तो देखिए आयोडीन की कमी से होती है ठीक है आयोडीन की कमी से जो घ्कि जो है वो गवाईटर आत्वा घंगा पनापता है ठीक है चौदर का वी करेक्थ है चलिए पॉंदरा नबर को सनपके इसकीन परें मुकूलन द्वारा और एंग कीजम होता है करेक्ट एंसर क्या हो जाएगा चलि daw मा폰 किछ सक जली चलि आपसन नमर किस परकार की झिली ऊट्वारा फरता हीजली कशी खेली आभी लेयं परकार के जिली किस परकार की जिली तो और पर गम और दो गाले किया पर सुरी आप और दोगा ठीक है और द पारे गम ऑप्षान नमस्टी उगा चोला का सी चलिए 17 नमबर को सब्सक्राइब किसे प्रस्तूत किया तो देखें जीन सब्सक्राइब किये थे उनका नाम क्या था और यह जीन सब्सक्राइब का सबसे पॉले जॉंसन ने पर्स यानि प्रस्तूत किया यानि पर्दासित किये ठीक है चलिए 18 नमर को सब्सक्राइब मलेरिया अथवा करने वाला देखें मलेरिया उत्पन करने वाला मत्षड यानि मादा एनू फेलिस कि से तरह की जल में मिठा जल में या इनमें से कोई नहीं मलेरिया उत्पन करने वाला मच्ठ किस तरह के जल मुठपन होता है साफ जल गंदा जल मिठा जल या इनमें से सबी बताए चले इसका रिट असा जोगा option नमर बी होगा और इसका विए ऐख षाट्र बोलेंगे कि और फ्रहें होगा तो आप लोगे नहीं मलरया उतपन होता है तो दो गन्दा जल में होता है आप लोग याद करिए 8 का आप्सण आप्सम में अबर तो बहुत सरे बोल रहा प्रक्रम द्वारा भी घटीत होने वाला पदार थे तो देखिए चार अपके स्किन पर राइट एंसर होगा ऑप्शन अमरी अनिसका यह होगा यानि सुखे घासपत्ति अबर एक रख अनिसका यह होगा ठीक है चलिए बीस नमर को सवरी देखिए बीस नमर को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं और आप लोगों को विडियो कैसा लगा और आप लोग कितना को सब्सक्राइब कियो बता देना सभी कमेंट बॉक्स में ठीक है चलो लाइब करते हैं ठीक है चलोग सब्सक्राइब करता है